आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। Supreme Court ने बहुत बड़ा झटका दिया है। अभी 2023 में मार्च में एक जजमेंट आई है ECOM Gill coffee trading private limited के केस में, और इससे जिन लोगों ने ITC ले रखा है, जिनके ITC के नोटिस आए हुए हैं, जिनका फेक बिलिंग का केसेज है, सब लोगों को झटका लग सकता है। इस सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को हर व्यक्ति को पढ़ना चाहिए, हर कंसल्टेंट को, हर एडवोकेट को, हर चार्टर्ड अकाउंटेंट को पढ़ना चाहिए अगर वो जीएसटी में काम कर रहा है। सर मुद्दा क्या है, हाई कोर्ट ने असेसी के फेवर में ऑर्डर दे दिया था कर्नाटका ने, लेकिन Supreme Court ने कहा नहीं भाई, ITC नहीं मिलेगा। और ये केस जो है जीएसटी का नहीं है, केस है तो वैट का। तो सर पढ़ा क्यों रहे हो, जीएसटी में इसका क्या रोल? जीएसटी में बहुत बड़ा रोल है। अब जो भी ऑफिसर्स आपको मिलेंगे वो इसी केस को बोलेंगे, देखो जी ईकॉम गिल के केस में, ठीक है ना, ITC डिसअलाउड हो गया, तो हम आपको ITC नहीं देंगे जीएसटी के अंदर भी, क्योंकि कुछ कुछ चीजें सेम है इस केस की और जीएसटी में। सर केस क्या है, जरा ध्यान से समझना इस केस को। केस क्या है कि जो परचेजिंग डीलर है वो कॉफ़ी का बिजनेस करता है और एक्सपोर्ट करता है और डोमेस्टिक मार्केट में सेल करता है। उसने क्या करा, परचेजिज करी, ठीक है ना। केस आपका ये 2010-11 का है, 12-13 का जो भी है, ठीक है। उसने परचेजिज करी, लेकिन जिन लोगों से परचेजिज करी 27 डीलर थे। Supreme Court ने अपनी इस जजमेंट में, इस डिसीजन में लिखा हुआ है कि 27 सेलर थे, जिसमें से 6 सेलर ऐसे थे जो डी रजिस्टर्ड थे, ठीक है ना। 3 ऐसे थे जिन्होंने कोई सेल ही नहीं करी, ठीक है ना। समझ में आ रही है मेरी बात को? क्या लिखा हुआ है, ITC from mainly 27 dealer and out of 27 dealer 6 were found to be deregistered, 3 had effected sale to respondent but did not file tax. मतलब कि 3 लोगों ने सेल तो करी लेकिन टैक्स ही नहीं दिया, एंड 6 लोगों ने मना कर दिया कि भाई हमने तो कोई सेल ही नहीं करी है, हमने तो कोई टैक्स पे ही नहीं करा, तो इस वजह से क्रेडिट डिसअलाउ कर दिया गया 10,52,000 का। मतलब कि आप ये समझो कि 27 डीलर में से 15 डीलर ऐसे थे जो कि एक तरह से बोकस की कैटेगरी में आ सकते थे।
अब यहाँ पर हाई कोर्ट ने फिर अलाउ क्यों करा? हाई कोर्ट ने अलाउ इस बेस पे कर दिया था कि चलो ठीक है, तुम्हारे पास इनवॉइसेस हैं और तुमने पेमेंट करी हुई है तो ठीक है कहानी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट क्या कह रहा है, ITC लेने के लिए इनवॉइस होना और पेमेंट होना ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। इनवॉइस और पेमेंट तो फेक बिलिंग में भी हो जाता है, ठीक है ना। जो फेक बिलिंग वाले होते हैं वो इनवॉइस भी देते हैं और पेमेंट भी ले लेते हैं। उन्होंने कहा कि भाई इस चीज़ को ज़रा समझो कि ये जो ट्रांजैक्शंस हैं ये जेन्युइन होनी चाहिए, ये फेक नहीं होनी चाहिए। और जेन्युइन प्रूव करना ये असेसी के ऊपर निर्भर करता है। असेसी की जिम्मेदारी है जीएसटी में सेक्शन 155 में उसे आप जेन्युइन प्रूव करें। और यहाँ पर क्या बोला है कि भाई ट्रांजैक्शन को जेन्युइन प्रूव करना slightly higher the showing financial transfer, कि भाई आप सिर्फ फाइनेंशियल आपने ट्रांसफर कर दिया, इनवॉइस ले लिया, ठीक है, उसके बाद पेमेंट कर दी, इससे जेन्युइनिटी प्रूव नहीं होती। तो सर फिर जेन्युइनिटी प्रूव करने के लिए क्या करें? उन्होंने कहा ये ना कुछ हायर है। हायर क्या है? आपको प्रूव करना पड़ेगा कि एक्चुअल मूवमेंट ऑफ गुड्स हुई है, और अगर आप ये actual movement of goods prove नहीं कर पाए तो हम ITC नहीं देंगे। तो जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें बता दूं कि अगर आप actual movement of goods prove करना चाहते हैं तो जितना भी आप कार्टेज पे करते हैं, जितना भी आप फ्रेट पे करते हैं, ट्रक ड्राइवर को, टेम्पू ड्राइवर को, जिसे भी पे करते हैं, उन्हें कैश में ना पे करके उसे बैंक से पे करना शुरू कर दो। तभी आप ये प्रूव कर पाओगे कि मेरे पास 50 लाख का माल आया, 20 लाख का माल आया, तो मैंने इसका भाड़ा भी पे किया। जहां पर गाड़ी आपके यहां पर आती है, ठीक है ना जी, जहां पर गाड़ी आपके यहां पर आती है, एक सीसीटीवी कैमरा लगा लो और अगर उसकी रिकॉर्डिंग सेव हो सकती है तो रख लो, पॉसिबल अगर है तो। आपका मोबाइल रहता है तो मोबाइल में वीडियो बना लो, मोबाइल में फोटो खींच के रख लो, अगर आप जेन्युइनिटी प्रूव करना चाहते हैं मूवमेंट ऑफ गुड्स की। क्योंकि यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर बोल दिया, बिल होने से, इनवॉइस होने से, ठीक है, पेमेंट होने से हम ये नहीं मानेंगे कि ये जेन्युइन है, ये फेक ट्रांजैक्शन भी हो सकती है। तो अगर आप चाहते हो कि आपका ITC डिसअलाउ ना हो, ये पूरी 20 पेज की जजमेंट है, तो हम कोशिश करेंगे इस बार की मैगजीन में आपको हम इसे प्रोवाइड करा दें। तो अगर किसी ने अभी तक मैगजीन सब्सक्राइब नहीं कराई है तो मैगजीन को सब्सक्राइब करा लें, और अगर ये जजमेंट चाहिए आपको तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। तो इस जजमेंट का एक नेगेटिव इम्पैक्ट आ सकता है आपके जो जीएसटी के केसेस चल रहे हैं।
तो आपको यहाँ पर प्रूव करना पड़ेगा। कई लोगों का मानना यह है कि सर ये जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है इसके फैक्ट्स अलग हैं, कर्नाटका हाई कोर्ट ने जो डिसीजन दिया था, ठीक है, वो ठीक था, और क्या कहते हैं कुछ फॉर्म्स थे, सारी चीज़ें थी जो वैट के अंदर देनी पड़ती थी ट्रांजैक्शन प्रूव करने के लिए। तो मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप जीएसटी में हो तो सारी फॉर्मेलिटी पूरी करके रखें, क्योंकि अगर आप पढ़ोगे डीपली तो जीएसटी आपका राइट नहीं होता। कई बार आपका जीएसटी राइट तभी बनता है, ITC राइट्स तुम्हारा तभी बनता है जब आप लॉ की सारी कंडीशन को सेटिस्फाई करो। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भाई ये जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ये असेसी के ऊपर है और आपको जेन्युइन प्रूफ करना पड़ेगा। आपको मूवमेंट ऑफ गुड्स और टैक्स की पेमेंट कि हाँ जी वो टैक्स की पेमेंट गवर्नमेंट के पास चली गई है, मूवमेंट ऑफ गुड्स, वो सारी चीज़ें आपको प्रूव करनी पड़ेगी। और अगर वो बोकस है भी तो आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि आप उस बोकस ट्रांजैक्शन में आप इन्वॉल्व नहीं हो, तब जाकर कहीं आपको ITC मिलेगा। तो भाई ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है कि अपने सप्लायर्स को चेक करो, ठीक है ना, अगर कोई गलत सप्लायर्स है उससे माल ना लो, अदरवाइज आपके लिए दिक्कत आ सकती है। आशा करता हूँ ये वीडियो समझ आई होगी, और अगर आपको ऐसी ही जजमेंट सीखनी है, ठीक है ना, और अगर आप पूरा जीएसटी सीखना चाहते हैं तो आप हमारा जीएसटी का लाइव कोर्स ले सकते हैं, आप हमारी गूगल ड्राइव, पेन ड्राइव ले सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में हमें लिख कर बताइएगा कि सुप्रीम कोर्ट ने सही जजमेंट दी है, गलत दी है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। वीडियो थोड़ी सी कम आ रही है, मुझे पता है, थोड़ा सा कहीं पर बिजी हूँ, अभी स्कूल खोला है ना, ठीक है, और समर कैंप भी लगवा रहे हैं उसमें, तो वहाँ पर थोड़ा सा बिजी हूँ। जैसे ही फ्री होऊंगा दोबारा से वीडियो आनी शुरू हो जाएगी। Thank you ji.